और ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है kashish news पर। लगातार मतदान केंद्रों की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और साथ ही इस बात की अपील भी कर रहे हैं कि अगर अभी तक आपने वोट नहीं किया है तो वोट जरूर कीजिए और लोकतंत्र के इस महापर्व का हिस्सा बनिए। लगातार सहयोगी आशुतोष चंद्रा मुजफ्फरपुर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन रुक कर लेते हैं रुचि का इस वक्त हमारे साथ झारखंड से जुड़ गई है। रुचि, देखिए झारखंड में आज तीन सीट पर चुनाव हो रहा है, चतरा, कोडरमा और हजारीबाग। आप जिस पोलिंग बूथ पर मौजूद है वहां की तस्वीर दिखाइए।
हाँ बिल्कुल रश्मि, देखिए चतरा लोकसभा संसदीय क्षेत्र में अभी हम उपस्थित हैं और ये लातेहार जिला पड़ता है। लातेहार जिला का चंदवा प्रखंड है। आप देख सकते हैं कि बूथ पर जो लोगों की भीड़ है, यानी कि कतारबद्ध होकर के सुबह से ही पहले मतदान और उसके बाद जलपान, यानी कि लोकतंत्र के सच्चे प्रहरी की भूमिका ये निभाते हुए देखे जा रहे हैं। और जहां तक बात रही प्रत्याशी की, तो काली प्रत्याशी की अगर बात की जाए तो दो प्रत्याशियों के बीच, यानी कि कालीचरण सिंह और के एन त्रिपाठी के बीच मुकाबला है। एनडीए और इंडिया गठबंधन के प्रत्याशियों के बीच मुकाबला देखने को मिल रहा है। हालांकि फिलहाल जो खूबसूरत सा दृश्य आप देख रहे हैं, नजारा देख रही हैं, ये दिखाता है कि किस तरीके से हमारे इस लोकतंत्र के महापर्व में बढ़ चढ़कर लोग हिस्सा लेते हुए दिख रहे हैं। वहीं देखिए यहाँ जो अधिकारी हैं वो पहुंच रहे हैं और निरीक्षण करते हुए देखे जा रहे हैं, अलग-अलग बूथों पर जा रहे हैं। हमारे साथ यहाँ से रश्मि मैम है जो अभी निरीक्षण कर रही थी और भी कई बूथों पर गई होंगी। अभी तक क्या तस्वीरें देखने को मिली मैम?
आ, मुझे अभी तक में जो तस्वीरें देखने को मिली हैं कि सभी बूथ में बहुत ही आ, लोग भारी संख्या में भीड़ है और बहुत ही जागरूक हैं लोग अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए, और सभी लोग उत्साहित भी हैं कि आ, उनको यह मौका मिला कि वो अपने जनप्रतिनिधि को चुन सकें। तो लोगों में काफ़ी उत्साह भी है कि वो अपना अधिकार का प्रयोग कर रहे हैं।
अच्छा, जब आ, मतदान की शुरुआत की गई तो कुछ ईवीएम मशीन मशीनों में खराबी आई क्या?
हाँ, कुछ जगह मॉक पोल के दौरान मशीन में प्रॉब्लम आई थी, लेकिन इंजीनियर के द्वारा उनको सॉर्ट आउट कर लिया गया है। दो मशीन दो जगह हमारे संज्ञान में है जो कि प्रॉब्लम आई थी, तो मशीन को चेंज कर दिया। यहाँ इस बूथ में भी चेंज किया गया है और अभी चालू है।
बिल्कुल, तो अभी सब कुछ वेल चल रहा है, यानी कि सब जगह ठीक ठाक से मतदान हो रहे हैं और ऐसे में लोग बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेते हुए दिख रहे हैं। और चतरा लोकसभा संसदीय क्षेत्र की अगर बात की जाए तो ऐसे में अठारह सौ निन्यानवे ऐसे बूथ बनाए गए हैं, मतदान केंद्र बनाए गए हैं जहां पर कि मतदान हो रही है। मनोज हमारे साथ हैं जो हमारे सहयोगी हैं, जो लगातार कवर करते आए हैं। ये यहाँ कई ऐसे नक्सल प्रभावित क्षेत्र भी जाना जाता है। दो सौ से अधिक ऐसे मतदान केंद्र बनाए गए हैं जो कि नक्सल प्रभावित एरिया में है। वहां पर किस तरीके की व्यवस्था है?
देखिए रुचि, अगर नक्सल प्रभावित की बात करें तो लातेहार जिला में दो सौ नहीं बल्कि चार सौ से ज्यादा अति संवेदनशील बूथ हैं जो चिन्हित किया गया है, और इसमें से लातेहार जिला में सिक्स सेवन नाइन बूथ टोटल हैं, जिसमें से चार सौ प्लस अति संवेदनशील हैं। तो उस तरह लातेहार पुलिस या प्रशासन के लिए काफी चुनौतीपूर्ण है यह लोकतंत्र का महापर्व, लेकिन इस बीच में सुरक्षा के सभी मानक को पूरा करते हुए जो वोटर्स को बूथ तक लाना या फिर सुरक्षा बलों को मतदान केंद्र तक पहुंचाना, ये सारी चीजें अभी तक वेल चल रही है, यानी सभी ठीक ठाक चल रही है। अगर हम बात करें शहरी इलाका में, तो शहरी इलाका में मॉक पोल का कार्य जो है सात बजे से पहले समाप्त हो चुकी थी और जो वोटिंग कार्य है वो सात बजे के बाद आरंभ हो चुकी है। इसमें से हमने जो एक दो वोटरों से भी बात करी है रुचि, तो उसमें क्या है कि अपने जो मतदान का मताधिकार का प्रयोग किया है उसमें से काफी लोग इसमें उत्साहित हैं। और
मनोज, अब जो वोटर्स लाइन में खड़े हैं, जो कतारबद्ध होकर के खड़े हैं, जिन्होंने जलपान नहीं किया है और सबसे पहले मतदान केंद्र पर पहुंचे हैं, यानी कि पहले मतदान हो जाए उसके बाद जलपान करें, तो अब लोकतंत्र के सच्चे प्रहरी ये कहलाएंगे। और देखिए सुबह सुबह मतदान केंद्र पर पहुंचे हैं, क्या किन मुद्दों को लेकर के इस बार मतदान कर रहे हैं आप?
मुद्दा तो अपना विशेष कुछ नहीं, लेकिन देश का जो कल्याण कर रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से चल
देश लोकसभा, चतरा लोकसभा संसदीय क्षेत्र में क्या मुद्दा है?
हमारा हम लोग के यहाँ तो एक ओवरब्रिज की बहुत आवश्यकता है।
जी रुचि, आप हमारे साथ बनी रहेंगी, लेकिन फिलहाल हम आशुतोष के साथ मुजफ्फरपुर में जुड़ते हैं। आशुतोष, बताइए, जो वोटर्स, जो मतदाता पहुंच रहे हैं, वो असल में अगर आप मतदाताओं से बात करें तो हमें पता चल पाएगा कि मुद्दे क्या हैं वो जिन मुद्दों पर दे रहे हैं। क्योंकि हमने सुना, जैसा कि आपने बात जब उनसे पूछा कि क्या जाति, कास्ट कोई रीजन है, कोई कारण है, तो उन्होंने बिल्कुल सिरे से खारिज कर दिया। तो अगर आप बात कर सके कुछ मतदाताओं से, क्या मुद्दे, विकास, रोजगार, सुरक्षा, देश की सुरक्षा, जिस तरह के माहौल में वो बात कर रहे हैं, तो अगर आप जरा बात कर सके हमारे दर्शकों के लिए।
नहीं ज़रूर, कुछ वोटरों से हमारी बातचीत हुई और उसमें कुछ जो युवा वोटर थे उनसे हमारी भी बातचीत हुई और उन्होंने साफ तौर पर ये कहा है कि डेवलपमेंट के मसले पर वो वोट करना चाहते हैं। और सबसे अच्छी बात, सीनियर सिटीजन्स हमें यहाँ पर वोटिंग केंद्र पर दिखे, फर्स्ट टाइम वोटर देखने को मिले यहाँ पर। और स्वाभाविक तौर पर मुझे लगता है कि जब वोटिंग प्रक्रिया जो वोट दे करके निकलेंगे उनसे भी हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल वोटिंग जो है वो चल रही है और इस वोटिंग सेंटर पर थोड़ी सी कमी देखने को मिल रही है वोटरों की, लेकिन धीरे धीरे मुझे दिख रहा है कि धीरे धीरे वोटिंग सेंटर पर महिलाएं, बुजुर्ग सभी पहुंच रहे हैं और ये अच्छी तस्वीर है। स्वाभाविक तौर पर अगर सुबह सुबह आप इतनी बड़ी तादाद में घरों से बाहर निकलते हैं और वोट देने के लिए पहुंचते हैं सेंटर पर, तो ये एक अच्छी तस्वीर। आप देखिए वोटिंग के लिए लोग पहुंच रहे हैं और अपने बारी का इंतज़ार भी करेंगे। और सबसे अच्छी बात जो स्पीड होनी चाहिए वो स्पीड यहाँ पर दिख रही है। जो भी यहाँ पर मतदाता पहुँच रहे हैं वो वोट देने के लिए वो तुरंत वोट देकर और बाहर निकल रहे हैं।
जी।
और एक और फैमिली, महिलाएं और स्वाभाविक तौर पर बच्ची भी साथ में आई है, उसे उसे भी जानकारी होगी कि भाई कुछ समय बाद वो भी वोट देने के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए पहुंचेंगी। और ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से एक एक करके जो सीनियर सिटीजन्स हैं वो भी वोट देकर निकल रहे हैं और महिलाएं काफ़ी तादाद में पहुंच रही हैं। और इस बूथ पर मुझे एक अच्छी तस्वीर ये लगी कि वो वोट दे करके महिलाएं निकल रही हैं। और सबसे अच्छी बात ये लगी कि कास्ट बेस्ड पर वोट करने की बात को सिरे से जो वोटर थे उन्होंने खारिज कर दिया और उनका साफ तौर पर मानना था कि ये चुनाव केंद्र का चुनाव है, केंद्र में किस तरह से अच्छी सरकार बने, देश की सुरक्षा का सवाल है, डेवलपमेंट का सवाल है और अच्छे जनप्रतिनिधि चुनना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो आगे सांसद, बेहतर सांसद चुन सके। आपने वोट दे दिया, अच्छा ये बताइए क्या आधार है, क्या मुद्दा है आप लोगों का वोट देने का?
जी सर। मुद्दा यही है कि विकास हो अच्छा काम हो उसी पे वोट दे रहे हैं।
अच्छा, अब तक जो मुजफ्फरपुर में हुआ सब ठीक था?
इससे पहले तो ठीक नहीं था लेकिन अब चलिए इस बार देखते हैं।
इस बार इस इस बार देखते हैं कास्ट बेस पर या डेवलपमेंट बेस?
जी सर। डेवलपमेंट बेस पे सर।
डेवलपमेंट बेस पर। स्वाभाविक तौर पर ये कास्ट बेस्ड इसलिए मैं सवाल पूछ रहा हूँ सबसे क्योंकि बिहार में जब भी बात आती है तो डेवलपमेंट एक तरफ हो जाता है और कास्ट के आधार पर ही यहाँ पर वोटिंग होती है।
जी
यह सबसे बड़ी सच्चाई है। हो सकता है बहुत लोग खुलकर बात अपनी नहीं रख पाते हों, लेकिन यहाँ पर कास्ट ही एक बड़ा फैक्टर है। लेकिन चूंकि मैंने पहले भी कहा कि इस वक्त हम लोग शहरी क्षेत्र में हैं और यहाँ पर वोटर।
बिल्कुल आशुतोष, देखिए कास्ट हावी रहता था लेकिन अब ये पुरानी बात हो चुकी है। आज के नौजवान, आज के युवा जब वोट करने के लिए पहुंच रहे हैं तो उनका मुद्दा विकास का है, रोजगार का है। कास्ट पर उन्हें यकीन नहीं है, बिलीव नहीं है और यही वजह है कि अब खुलकर मीडिया से बातचीत में भी, जैसा आपने भी उनसे सवाल पूछा, वो खुलकर अब अपनी बातें कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया आशुतोष आपका तमाम तस्वीरें साझा करने के लिए।